स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल exam Warriors पे। आज हम पढ़ने वाले हैं Old Current Affair से जुड़े दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये सभी क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आज के वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए उनको आपको नोट ज़रूर कर लेना है और सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट को याद भी रखना है, आपके आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कचौथ त्यौहार कहाँ मनाया गया है? तो आपको याद रखना है जम्मू कश्मीर में कचौथ त्यौहार मनाया गया है। साथ ही आप याद रखिएगा कि कश्मीरी मृग मुख्य रूप से किस नेशनल पार्क में पाए जाते हैं? तो जम्मू कश्मीर में एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है दाचीगाम नेशनल पार्क और यहीं पर कश्मीरी मृग पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। साथ ही आप एक डेट भी याद रखिएगा, इकतीस अक्टूबर सन दो हज़ार उन्नीस को जम्मू कश्मीर राज्य दो भागों में विभाजित हुआ था, जिसमें एक बना था जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश और दूसरा बना था लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश। इंपॉर्टेंट है और आपको ये भी फैक्ट याद रखने हैं। साथ ही आप याद रखिएगा जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के वर्तमान में उपराज्यपाल हैं जिनका नाम है मनोज सिन्हा। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर दो है, किस देश में पहला फागुन उत्सव मनाया गया है? तो आप याद रखिएगा बांग्लादेश में देश का पहला फागुन उत्सव मनाया गया है। साथ ही अगर बात करें बांग्लादेश की तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। वर्तमान में यहाँ पर प्रधानमंत्री है शेख हसीना और यहाँ की मुद्रा है टका। साथ ही आप याद रखिएगा कि छब्बीस मार्च को बांग्लादेश ने अपना पचासवां स्वतंत्रता दिवस मनाया है, क्योंकि छब्बीस मार्च सन उन्नीस सौ इकहत्तर को बांग्लादेश को स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी पाकिस्तान से, इसीलिए छब्बीस मार्च को इसने अपना पचासवां स्वतंत्रता दिवस मनाया है। और इस अवसर पर जो मुख्य अतिथि रहे थे वो थे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। तो इस समारोह में बांग्लादेश के ढाका से भारत के न्यू जलपाईगुड़ी के मध्य मिताली एक्सप्रेस चलाने की घोषणा की गई है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बांग्लादेश की राजधानी ढाका से भारत के किस शहर के मध्य मिताली एक्सप्रेस चलाने की घोषणा की गई है? तो भारत की न्यू जलपाईगुड़ी की और बांग्लादेश की राजधानी ढाका के मध्य मिताली एक्सप्रेस चलाने की घोषणा की गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर तीन है, देश का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर की स्थापना किस शहर में हुई है? तो आप याद रखिएगा बिहार की राजधानी है पटना और यहीं पर देश के पहले डॉल्फिन रिसर्च सेंटर की स्थापना की गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। साथ ही आप याद रखिएगा कि बिहार के हाल ही में नीतीश कुमार एक बार फिर से मुख्यमंत्री बने हैं। इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको याद रखना है। साथ ही आप याद रखिएगा कि बिहार के वर्तमान में राज्यपाल हैं फागू चौहान और इन्हीं के द्वारा नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई गई है। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है।
आज का हमारा क्वेश्चन नंबर चार है, किस राज्य की पुलिस अकादमी देश की सर्वश्रेष्ठ पुलिस अकादमी बनी है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है कि राजस्थान राज्य की जो पुलिस अकादमी है ये देश की सर्वश्रेष्ठ पुलिस अकादमी बनी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है। साथ ही आप याद रखिएगा राजस्थान देश का क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य है। अगर हम बात करें राजस्थान राज्य की तो इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं। इसकी राजधानी है जयपुर। वर्तमान में यहाँ पर मुख्यमंत्री है अशोक गहलोत और राज्यपाल है कलराज मिश्र। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच है, किस देश के बासमती चावल को जी I tag मिला है? तो आप याद रखिएगा पाकिस्तान का जो बासमती चावल है इसे हाल ही में जी I tag मिला है। साथ ही आप याद रखिएगा कि भारत और पाकिस्तान के मध्य एक सीमा रेखा है जिसे रेड क्लिफ रेखा कहा जाता है। भारत और पाकिस्तान के मध्य जो सीमा रेखा है उसे रेड क्लिफ रेखा कहा जाता है, क्योंकि भारत और पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा को खींचने के लिए एक आयोग का गठन किया गया था सन नाइनटीन फोर्टी सेवन में। उन्नीस सौ सैंतालीस में दोनों देशों के मध्य एक सीमा रेखा खींचने के लिए एक आयोग का गठन किया गया था जिसका नाम था रेड क्लिफ आयोग, और इसी के द्वारा दोनों देशों के मध्य सीमा रेखा खींची गई थी और इसका नाम रखा गया था रेड क्लिफ रेखा। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर छः है, भारत का पहला लाइकेन पार्क किस राज्य में स्थापित हुआ है? ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है कि उत्तराखंड राज्य में भारत का पहला लाइकेन पार्क स्थापित किया गया है। वही अगर हम बात करें उत्तराखंड राज्य की तो इससे जुड़े बहुत ही ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपको याद रखने हैं। उत्तराखंड की दो राजधानी है, एक है देहरादून और एक है गैरसैंण। साथ ही आपको याद रखना है उत्तराखंड के हाल ही में नए मुख्यमंत्री बन गए हैं। इसके पूर्व मुख्यमंत्री थे त्रिवेंद्र सिंह रावत, अब उनके स्थान पर तीरथ सिंह रावत उत्तराखंड राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं। साथ ही आपको याद रखना है उत्तराखंड राज्य की राज्यपाल है जिनका नाम है बेबी रानी मौर्य। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आप याद रखिएगा कि भारत के सत्ताईसवें राज्य के रूप में नौ नवंबर को, कब? तो नौ नवंबर सन दो हज़ार को उत्तराखंड राज्य की स्थापना की गई थी। उत्तर प्रदेश से अलग होकर भारत का सत्ताईसवां राज्य बना था उत्तराखंड। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर सात है, दो हज़ार बीस की ट्री सिटी ऑफ वर्ल्ड किसे चुना गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है कि दो हज़ार बीस की tree city of world Hyderabad को चुना गया है। साथ ही आप याद रखिएगा हैदराबाद तेलंगाना राज्य की राजधानी है। पहले हैदराबाद आंध्र प्रदेश राज्य की राजधानी हुआ करता था, लेकिन अब हैदराबाद तेलंगाना राज्य की राजधानी है। तेलंगाना जो कि दो जून दो हज़ार चौदह को भारत का उनतीसवां राज्य बना था, लेकिन वर्तमान में भारत के अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट है और आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर आठ है, ऑल इंडिया रेडियो के प्रमुख कौन बने हैं? तो आपको याद रखना है N V Reddy All India Radio के प्रमुख बने हैं। अगर हम बात करें ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना हुई थी सन नाइनटीन थर्टी सिक्स में और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। इंपॉर्टेंट फैक्ट और आपको ये भी याद रखना है।
आज का हमारा क्वेश्चन नंबर नौ है, महिलाओं को मालिकाना हक देने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो आप याद रखिएगा उत्तराखंड राज्य महिलाओं को मालिकाना हक देने वाला पहला राज्य बना है। साथ ही आप याद रखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट कि उत्तराखंड में भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क स्थित है। अब आज का आपके लिए क्वेश्चन है, आपको बताना है कि जो उत्तराखंड में भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क स्थित है इसकी स्थापना कब हुई थी और इसका नाम क्या है। ये क्वेश्चन आपके लिए और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि उत्तराखंड में भारत का जो सबसे पुराना नेशनल पार्क है उसका नाम क्या है और उसकी स्थापना कब हुई थी। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर दस है, ऑस्ट्रेलियन ओपन दो हज़ार इक्कीस में महिला वर्ग का खिताब किन्होंने जीता है? तो आप याद रखिएगा ऑस्ट्रेलियन ओपन दो हज़ार इक्कीस जो कि एक टेनिस टूर्नामेंट है, इसमें महिला वर्ग का खिताब जीता है जापान की नाओमी ओसाका ने। वही आपको याद रखना है कि पुरुष वर्ग का खिताब किन्होंने जीता है, तो सर्बिया के खिलाड़ी हैं, सर्बिया के टेनिस प्लेयर हैं जिनका नाम है नोवाक जोकोविच, और इन्होंने ही ऑस्ट्रेलियन ओपन दो हज़ार इक्कीस का खिताब जीता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन से आपको ये दोनों नाम याद रखने हैं, महिला वर्ग का खिताब नाओमी ओसाका जो कि जापान से हैं, पुरुष वर्ग का खिताब नोवाक जोकोविच जो कि सर्बिया के खिलाड़ी हैं। इन दोनों का नाम आपको याद रखना है। साथ ही आप इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था कि टेनिस से जुड़े टेनिस से जुड़े कुल कितने ओपन टूर्नामेंट होते हैं, तो आपको याद रखना है प्रमुख रूप से चार ओपन टूर्नामेंट होते हैं टेनिस से जुड़े, जिसमें है Australian Open, French Open, Wimbledon Open और यू एस ओपन। आपको ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। तो ये हैं आज के वीडियो से जुड़े दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनसे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपको याद रखने हैं। आपको इन सभी क्वेश्चन को याद ज़रूर रखना है। तो अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। साथ ही वे सभी जो आज चैनल पर नए हैं उन्हें वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे कि आने वाले वीडियो की तुरंत जानकारी आपको मिल सके। अगर आपको हमारे द्वारा पूछे गए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, वहाँ पर भी डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज का जो मैंने क्वेश्चन पूछा है उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा कि उत्तराखंड राज्य में जो भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है उसका नाम क्या है और उसकी स्थापना कब हुई थी। Thank you. जय हिंद, जय भारत।